Congratulations to all those who have qualified UPSC Civil Services Examination Prelims Examination 2024. तो अब उन लोगों के लिए आगे एक सबसे बड़ा टास्क आता है कि अब जो बचा हुआ समय है, जो ये अगले 60 दिन का समय बचा हुआ है, उसको किस तरीके से यूटिलाइज करें और जो इतना बड़ा सा syllabus है वो हम किस तरीके से cover किया जाए। यहाँ पर सिर्फ आपको cover ही नहीं करना है, बल्कि आपको प्रैक्टिस भी करनी है। आपको किस तरीके से टाइम मैनेज किया जाए कि पेपर में आपका क्वेश्चन न छूटे, ये सब कुछ इस समय करना है। और इस समय प्रीलिम्स का भी भार आ जाता है और एक्स्ट्रा जो मेंस के सब्जेक्ट हैं, टॉपिक्स हैं, उनका भी भार आ जाता है। अभी तक तो केवल टिक मारना था और गोले भरने थे, लेकिन अब आपको अपने जो थॉट्स हैं उसको लिखना भी होगा। और केवल लिखना नहीं है, समय के अंदर में लिखना होगा। इस दौरान में कई तरीके के स्ट्रेस आते हैं, कई तरीके के आपको टाइम मैनेजमेंट की चीज़ें करनी होती हैं और सबसे इंपॉर्टेंट होता है अपने आप को मोटिवेट रखना। तो आखिर में किस तरीके से प्रोसीड करें, यह हम लोग इसी सेशन में डिस्कस करेंगे और उन लोगों की भी कहानी को डिस्कस करेंगे कि जो लोग प्रीलिम्स क्वालिफाई नहीं कर पाए हैं, क्योंकि उनके लिए ज़्यादा ज़रूरी होता है कि इस समय कोई एक सपोर्ट दे। इस समय सबसे ज़्यादा अगर कोई ब्रेक हुआ रहता है तो वही होते हैं जो क्वालिफाई नहीं हो पाते हैं। तो आखिर में क्या किया जाए, क्योंकि ये एक लड़ाई है, ये एक ऐसी जंग है जहां पर आपको अपने आप को प्रूफ करना है, जहां पर आपका कोई साथ देने के लिए हाथ नहीं बढ़ाएगा, लेकिन जब आप सक्सेस हो जाएंगे तो कई लोग आपके सामने हाथ फैलाए जरूर खड़े रहेंगे। तो हम लोग देखेंगे कि आखिर में क्या कर सकते हैं। पहले हम लोग बात कर लेते हैं उन लोगों के लिए जो लोग क्वालिफाई कर गए हैं। क्वालिफाई करने के बाद में अब सबसे बड़ा टास्क आता है आपको अपना optional प्रिपेयर करने का, वो भी विद इन टाइम प्रिपेयर करने का। तो अब इस समय आपको शॉर्ट नोट्स मेकिंग कर लेने चाहिए। जो भी पास्ट ईयर के क्वेश्चंस हैं उनका Model Answer आपको लिख लिख करके तैयार कर लेना है टॉपिक के साथ में। आपको कोई एक Test Series भी पकड़ लेनी चाहिए, इसलिए पकड़ लेनी चाहिए कि जहां पर आप अपने आप को इवेल्युएट कर सकें और अपना टाइम मैनेजमेंट के लिए एक प्लान बना सकें कि किस तरीके से मुझे टाइम मैनेजमेंट करना होगा जब भी हम एग्जामिनेशन में जाएंगे। क्योंकि आपके पास में जब आप एग्जाम में जाएंगे तो आपके पास मटेरियल बहुत सारा रहेगा, आपके पास कंटेंट बहुत सारा रहेगा जिसको आप लिखना चाहेंगे, लेकिन टाइम मैनेज करके आपको लिखना है। और केवल टाइम नहीं, आपकी जो वर्ड लिमिट है, जो शब्दों की एक सीमा होती है, उस सीमा के अंतर्गत कितना बेहतर आप अपने आप को दिखा पाते हैं, कितना अपने आप को एक्सप्रेस कर पा रहे हैं, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है इस एग्जामिनेशन के लिए।
आपको साथ ही साथ में केवल पुराने एग्जाम्पल नहीं, कुछ कंटेम्प्रेरी एग्जाम्पल भी डालने होंगे। आपको जितने नई रिपोर्ट आई हैं या जो जो नई नई चीज़ें आती हैं करंट अफेयर्स में बनी हुई हैं, उन सब चीज़ों को ले आना है, जिससे आपका आंसर जो आप एक्सप्रेस कर रहे हैं वो एक वाइब्रेंट बना रहे और लगे कि ये एक ऐसा एस्पिरेंट है जिसको अपने आसपास की दुनिया के बारे में बहुत अच्छी नॉलेज है। अगर आपका geography optional है तो उसके लिए हम लोगों ने 8 पीएम पे एक सीरीज चला करके रखी हुई है, जहां पर हम लोग syllabus को डिस्कस करते हैं, साथ ही साथ में जो पास्ट ईयर के क्वेश्चंस हैं उनके Model Answers, उनके डिस्कशंस और जो कंटेम्प्रेरी चीजें चल रही हैं उन सबको एक साथ हम लोग डिस्कस करते हैं 8 बजे वाली क्लास में। 8 बजे वाली क्लास को आप ज्वाइन कर सकते हैं, मेंबरशिप ले सकते हैं और जो भी वीडियोस और मटेरियल्स हैं उनको एक्सेस भी कर सकते हैं। इसके अलावा Test Series के लिए भी आपको प्लान ऑलरेडी दिया जा चुका है, एक टेस्ट ऑलरेडी हो चुके हैं और ये वो प्लानर है जिसके बेसिस पर you can testify yourself and evaluate yourself. अपना टाइम मैनेज भी इसी तरीके से आप कर सकते हैं। अब देखिए, जो लोग geography optional से और Recognition IAS से पहले से जुड़े हुए हैं उन लोगों को पहले अगर एक सजेशन दिया जाए तो सजेशन आपको यही है कि आप अपने अंदर में एक डेडिकेशन आपको ले आना होगा, आपको अपनी खुद की रिस्पॉन्सिबिलिटी लेनी होगी। केवल पढ़ लेने मात्र से चीजें नहीं होंगी। और ये बात आप अगर आप 8 पीएम वाली क्लास फॉलो कर रहे हैं तो बात समझ में आ गई होगी कि बिना लिखे चीजें नहीं होंगी। कम पढ़ना है लेकिन लिखना ज्यादा है, क्योंकि लिखते समय आपको बहुत सारी ऐसी बातें आएंगी जो आपको वापस से अपनी किताब खोलने पे, अपने नोट्स खोलने पे मजबूर करेंगी और यही सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। इसीलिए कहा जाता है पढ़ो कम लिखो ज्यादा, क्योंकि जब लिखोगे तब उसके बाद से वापस से पढ़ने की, मतलब आपको पढ़ने के लिए टेम्पटेशन होगी कि यार इस वाली चीज के लिए हम और क्या इंक्लूड कर सकते हैं। तो लिखना ज्यादा है, पास्ट ईयर क्वेश्चंस को प्रैक्टिस ज्यादा करनी है और जितनी बार प्रैक्टिस करेंगे उतना ज्यादा आपको कंटेंट आपके दिमाग में पड़ता भी जाएगा। बहुत सारी चीजें ऐसी होती जो रट्टा मारने के दौरान में लगेगा कि यार ये वाली चीज नहीं समझ में आ रही है या किस तरीके से याद करें, लेकिन अगर उसी को, उसी पर बेस्ड अगर पास्ट ईयर क्वेश्चन को दो बार आप लिख लेंगे तो ऑटोमेटिकली वो सारी चीजें आपके दिमाग में याद हो जाती हैं। ये तो हो गई आपके geography optional की कहानी कि किस तरीके से इसको प्रिपेयर किया जाए, और इस तरीके से अगर आप प्रिपेयर करेंगे तो अल्टीमेटली आप 300 तक का मार्क्स रीच कर सकते हैं। इससे पहले भी लोगों ने अटेम्प्ट किया है और इस 3 महीने के दौरान ही सिर्फ और सिर्फ प्रिपरेशन करके 270-280 नंबर लेकर के आए हैं। और अगर आप पहले से कर रखे हैं तो फिर 300 का नंबर उठा पाना, 300 तक आप रीच करना कोई बड़ी चीज नहीं होगी, आसानी से आप कर सकते हैं। लेकिन अगेन डेडिकेशन चाहिए, टाइम एक मैनेज करने का एक आपके पास में शेड्यूल होना चाहिए और एक ऑब्वियसली इन आपको इवैल्यूएशन होते रहना चाहिए, कंटिन्यूअस इवैल्यूएशन होते रहना चाहिए।
optional के बाद आपकी कहानी आती है gs को लेकर के, क्योंकि अल्टीमेटली gs का भी एक बहुत बड़ा चंक आपके पास में रहेगा। इसमें एक टॉपिक है जो एथिक्स एंड एसे का रहेगा। इसको एक साथ क्लब इसलिए किया गया है क्योंकि अब फिलोसॉफिकल एसेज रहते हैं और वो एथिक्स के दौरान में आप cover कर लेते हैं। पढ़ तो लिया आपने, लेकिन प्रैक्टिस भी अगेन उतनी ही ज्यादा जरूरी होती है। इसके अलावा gs प्रीलिम्स के दौरान में जो जो टॉपिक्स आप लोगों ने cover करके रखे हुए थे, जैसे history, art and culture, geography, polity, governance, economics, environment, science tech, इसको ऑलरेडी आपने पढ़ रखा है, इसको वापस से पढ़ने की जरूरत नहीं है। आप इसके जो क्वेश्चंस हैं ऑब्वियसली पास्ट ईयर क्वेश्चन के बेसिस पर ही उठाएंगे। पास्ट ईयर के क्वेश्चन को उठाइए, उनको लिखना शुरू कर दीजिए। जहां आपको दिक्कत लगे कि ये वाला टॉपिक नहीं समझ में आ रहा, उस टॉपिक को जाकर के वापस से रीड कर लीजिए, क्योंकि अब आपके पास में उतना टाइम नहीं बचा है कि आप वन बाय वन करके सारे टॉपिक्स को पहले रिवाइज करेंगे फिर उसकी प्रैक्टिस करेंगे। अगर ये करने पे आ गए तो बाकी जो आपका मेजर चंक बचा हुआ है वो छूट जाएगा। तो इस वजह से जो पास्ट ईयर के क्वेश्चंस हैं उनको आपको लिखना है और फिर अगर वहां पर कंफ्यूजन हो तब अल्टीमेटली जाकर के उस टॉपिक को रीड कर लेना है, क्योंकि एक्स्ट्रा आपके पास में बहुत सारी चीजें पढ़ने को रहेंगी, जैसे world history, social justice, Indian society, international relations, internal security and governance. ये वो टॉपिक है जहां पर आपको अब शुरुआत करनी पड़ेगी। हो सकता है आपके पास में पहले से आपके नोट्स होंगे, आपके पास में बुक्स होंगे, आप पहले से पढ़ रखे होंगे, लेकिन अब वापस से इसको वापस से ब्रशअप करना पड़ेगा, क्योंकि प्रीलिम्स के दौरान में ये सब चीजें टच में नहीं रहती हैं। और दूसरी चीज, ये वो टॉपिक्स हैं जहां पर उतना ज्यादा फोकस शुरू में ही नहीं करते हैं एस्पिरेंट। अब इसको cover करने के लिए you can also refer mains 365 magazine जो कि विजन IAS के द्वारा निकाली जाती है। अब यहां पर देखिए कई सारे ऐसे टॉपिक्स होंगे जो सिर्फ और सिर्फ मेंस 365 के द्वारा ही cover कर लिए जाते हैं, जैसे आपकी polity, governance, internal security, international relations, Indian society, social justice, ये वो टॉपिक्स हैं जहां पर आप मेंस 365 के बेसिस पर ही प्रिपेयर कर सकते हैं। लास्ट में optional सब्जेक्ट, इसकी तो स्ट्रैटेजी हम लोगों ने डिस्कस कर ही ली है। optional के लिए क्या-क्या कोर्सेज हैं या किस तरीके से आपको प्रोसीड करना चाहिए वो आपको बताया जा चुका है। अब gs को किस तरीके से टैकल किया जाए, gs को टैकल करने के लिए एथिक्स एंड एसे की एक अलग से क्लासेस रहेंगी, ओपन क्लासेस रहेंगी, सबके लिए रहेंगी, पब्लिक क्लासेस रहेंगी। लेकिन जो gs प्रीलिम्स की क्लासेस हैं या जो gs के पास्ट ईयर के क्वेश्चंस हैं उनको हम लोग डिस्कस कर सकते हैं, लेकिन यहां पर थोड़ी सी टाइम लिमिटेशन हमारी टीम की तरफ भी है, जिसके लिए हम ये Model Answer प्रोवाइड कर, नहीं कर पाएंगे। अगर यहां पर थोड़ी सी भी पॉसिबिलिटी होगी तो इसके भी Model आंसर्स प्रोवाइड किए जाएंगे based on membership. GS mains के लिए भी अगेन सेम यही चीज रहेगी, लेकिन इन सब के टॉपिक को अच्छे तरीके से प्रिपेयर करने के लिए और आपके दिमाग में पॉइंट वाइज, बुलेट पॉइंट के वाइज आपको टॉपिक्स याद कराने के लिए मेंस 365 की मैगजीन को हम लोग डिस्कस करेंगे, पब्लिकली डिस्कस करेंगे। तो यहां पर दो चीजें आपको ध्यान रखनी है, एथिक्स एंड एसे के लिए क्लास प्रोवाइड की जाएगी और मेंस 365 के लिए भी क्लास प्रोवाइड की जाएंगी। थॉरो क्लासेस रहेंगी, प्रैक्टिस बेस्ड क्लासेस रहेंगी।
अब उनकी भी बात कर लेते हैं कि किस तरीके से अब जो सेलेक्टेड लोग हैं वो टाइम मैनेज करें। तो टाइम मैनेज करने के लिए एक छोटा सा यहां पर शेड्यूल दिया गया है, आप इसको फॉलो कर सकते हैं। कहीं ना कहीं ये शेड्यूल आपको आपका जो syllabus है कंप्लीट करने में काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा। आप स्टार्ट कर सकते हैं next ten to twelve days, twenty to twenty two days आप optional, ये तो प्रिपेयर आपको डेली बेसिस पर करना ही है, शॉर्ट नोट्स हो गई, पास्ट ईयर के Model आंसर्स हो गई, ये आपको लिखना ही लिखना है। तीन घंटे आप डेली बेसिस पर आपको आंसर राइटिंग करनी ही करनी है। लेकिन शुरुआत में आप एथिक्स एंड एस्से पर जरा फोकस कर लीजिए, क्योंकि ये एक ऐसा टॉपिक है जहां पर नंबर आपके अच्छे खासे उठेंगे, 500 नंबर का पेपर ही है। और दूसरी चीज, इस टॉपिक को अगर प्रिपेयर कर लेंगे तो आपके सर पे जो एक बोझ है वो काफी दूर हो जाएगा। अगले 15 दिन आप gs का जो प्रीलिम्स वाले टॉपिक्स थे ऑलरेडी जो आप पढ़ चुके हैं, बस उसकी राइटिंग प्रैक्टिस करनी है, वो उठा लीजिए। इससे जो syllabus का एक बड़ा चंक है एथिक्स एंड एसे के अलावा जो मेजर gs का पोर्शन है वो भी cover हो जाएगा, तो आपको लगेगा कि मैंने काफी हद तक चीजें cover कर ली हैं। फिर उसके बाद से अगले 10 दिन, चूंकि मेंस 365 तब तक आ चुका होगा और हम लोग डिस्कस करना शुरू कर चुके होंगे, तो इस वजह से अब इंटरनेशनल रिलेशंस, वर्ल्ड हिस्ट्री और जो बाकी के टॉपिक्स हैं उनको भी वन बाय वन करके आप प्रैक्टिस कर सकते हैं, पास्ट ईयर को लिख सकते हैं और अल्टीमेटली आपका जो टॉपिक है उसको रिवाइज कर सकते हैं। अगला जो लास्ट 20 डेज होगा उसमें सिर्फ और सिर्फ आप फुल मॉक टेस्ट करिए, और जहां पर भी डाउट लगे कि यार ये वाला टॉपिक उतना सही नहीं समझ में आया तो उसको आप रेफर करके डायरेक्टली लिख सकते हैं। लेकिन इस दौरान में आपको सिर्फ और सिर्फ लिखना है, सिर्फ और सिर्फ प्रैक्टिस करनी है। कारण इसलिए क्योंकि इस समय आपकी राइटिंग जितनी ज्यादा स्पीड में रहेगी उतना ज्यादा आपको फायदा मिलेगा आपके मेंस एग्जामिनेशन में। आप जितने भी पुराने एस्पिरेंट्स हैं उन लोगों से एक बार पूछेंगे तो उन, वो सीधे कहेंगे कि एग्जाम में क्या लिखना है, कितना इंट्रोडक्शन, कितना कंक्लूजन, क्या कंटेंट मैनेजमेंट, ये सब चीजें नहीं वहां पर ध्यान में आती हैं। वहां सिर्फ और सिर्फ एक ही मोटिव होता है कि बस क्वेश्चन को किसी तरीके से कंप्लीट करो, टाइम लिमिट के अंदर में सारी चीजों को लिख लो, क्योंकि सबसे बड़ा डर यही रहता है कि कोई क्वेश्चन छूट जाएगा, सबसे बड़ा डर यही रहता है। तो इसलिए प्रैक्टिस भी करना है, साथ ही साथ में आपको अपना कंटेंट भी जितना अच्छे तरीके से आप डिलीवर कर सकते हैं उतने अच्छे तरीके से आप डिलीवर करने की कोशिश करिए। ये प्लानर आपके लिए इस पूरी स्ट्रैटेजी को, इस पूरे तरीके को किस तरीके से प्रैक्टिस में लेकर के आए, ये हेल्प करेगा। अब आखिर में वो लोग जो क्वालिफाई नहीं कर पाए हैं वो अब क्या करें। ये देखिए काफी टफ टाइम होता है। एक होता है टफ टाइम जहां पर आप निगेटिविटी में जा सकते हैं, जहां पर आप अपने आप को अकेला महसूस कर सकते हैं और आप अपने आप को अकेला कर भी सकते हैं, लेकिन वो समय नहीं है। आप चाहें तो ये फॉलो कर सकते हैं, निगेटिविटी में रहिए हफ्ते 10 दिन 15 दिन एक महीने, टाइम वेस्ट होगा, कुछ नहीं होगा। और एक दूसरा तरीका है इस एग्जाम को एग्जाम के तरीके से लेने का, ईगो पे ना लेकर के आप देखें, इवैल्यूएट करें कि आखिर में ये एग्जाम क्या ही था। एक तरीका हो सकता है कि आप वापस से शुरू करिए, वापस से एक नई एनर्जी को लेकर के आइए। अब नई एनर्जी को लाने के लिए ऑब्वियसली पुरानी चीजों को छोड़ना होता है। तो पुरानी चीजों को क्या छोड़ें? पहले तो वो जगह जो आपको लगे कि यार ये वाली जगह मेरे लिए मनहूसियत का काम कर रही है, मुझे पॉजिटिव नहीं रह रही है, छोड़ दीजिए। दूसरी लाइब्रेरी ज्वाइन करिए, दूसरा टेबल चेयर खरीद करके लेकर के आइए, दूसरे कमरे में जाकर के पढ़ना शुरू कर दीजिए। उन ग्रुप से बचिए जो आपके दिमाग में निगेटिविटी डाल रहे हैं, बार बार आपसे प्रीलिम्स का रिजल्ट पूछ रहे हैं, या फिर उन लोगों से दूर रहिए जो आपसे ये कहानी बता रहे हैं कि यार उसका तो हो गया, तुम्हारा क्यों नहीं हुआ, ये वाला बंदा तो कम पढ़ा था यार, तुम तो इतना पढ़ते थे। उन लोगों से थोड़ा सा डिस्टेंस मेंटेन कर लीजिए अभी फिलहाल में, बाद में भले दोस्ती कर लीजिएगा, अभी फिलहाल में उनसे दूरी बना लीजिए। तो उन पीयर ग्रुप से भी आपको दूरी मेंटेन करके रखनी है जो निगेटिविटी आपके दिमाग में फैला रहे हैं। दोस्त चुनना आपके हाथ में होता है, उन लोगों के साथ में रहिए जो आपको मोटिवेट कर रहे हैं। मोटिवेशन का मतलब बटरिंग करना नहीं होता है, मोटिवेशन का मतलब होता है जो रियलिटी बता रहा हो, जो आपको एनर्जाइज कर रहा हो, एनर्जी आपको जो दे रहा हो। अपने आप को बिजी रखिए। अब अपने आप को बिजी रखने के लिए आप अलग-अलग चीजें कर सकते हैं। आप जिम जा सकते हैं, जिम जाइए, वहां पर अपनी बॉडी को भी थोड़ा सा टाइम दीजिए, वहां से थोड़ी सी आपको मोटिवेशन मिलेगी। फिर उसके बाद से आप पर्सनल चीजों में इन्वॉल्व मत होइए, आप चीजों को देखिए। आप ज्योग्राफिक चैनल को फॉलो कर सकते हैं। ज्योग्राफिक चैनल का मतलब जो नेशनल geography होती है, डॉक्यूमेंट्रीज वगैरह होती है, there are so many videos and so many content on YouTube जो कि आपको अल्टीमेटली किताबों से ज़्यादा ज्ञान देगा। तो आप उनको भी देख सकते हैं, उनको भी फॉलो कर सकते हैं। आप मंथली मैगजीन को देखिए, आप न्यूज़पेपर को देखिए, आप जो आर्टिकल्स हैं उनको खुद से लिखना भी देखिए। कितने ऐसे लोग होंगे जो आपके पास में कंटेंट तो बहुत सारा है, लेकिन आप में से कितने ही लोग ऐसे हैं जिन्होंने एडिटोरियल का एक फॉर्मेशन करके खुद एडिटोरियल लिख करके न्यूज़पेपर में भेजा हो, इंडियन एक्सप्रेस हो गया या फिर द हिंदू हो गया। आप वो भी काम कर सकते हैं, आप लिखिए, प्रैक्टिस करिए, और you can also send your write up to the newspaper agency. वहां पर हो सकता है आपके एडिटोरियल को जगह दिया जाए, वहां पर हो सकता है आपके एडिटोरियल को भी आप छापा जाए। आप वापस से शुरू करिए एक नई एनर्जी के साथ में, शॉर्ट नोट मेकिंग शुरू करिए। आपके पास में जो भी बुक्स हैं, आप कई प्रीलिम्स के दौरान में आपने सोचा होगा कि यार ये वाली बुक यार अगर मैं शॉर्ट नोट बना लिया होता तो शायद आज बहुत काम हो जाता। वो समय आ गया है कि आप उस शॉर्ट नोट को वापस से री प्रिपेयर करिए। आप जो भी मेंस स्ट्रैटेजी बाकी के सेलेक्टेड लोग फॉलो कर रहे हैं वही आप भी फॉलो करिए। आपके पास भी वही सेम टारगेट होने चाहिए कि मुझे इतने दिन में इतने दिन में खत्म कर लेना है टॉपिक। अल्टीमेटली आप भी उन्हीं टेस्ट को दीजिए, आप भी उसी pastyearquestions को एकदम थॉरोली दीजिए। तो टाइम मैनेज करना या सारी चीजें करना ये आपके हाथ में होता है। या तो आप लेथार्जिक पढ़ करके सो जाइए, या दूसरा तरीका हो सकता है कि उसी सेम एनर्जी के साथ में और इनफैक्ट ज्यादा एनर्जी के साथ में आपको उन्हीं लोगों के साथ में कंपीट करना चाहिए जो लोग प्रीलिम्स के बाद अब मेंस देने जा रहे हैं।
pastyearquestions को लिखिए, बार-बार लिखिए और अपने आप को सेल्फ इवेल्युएशन करिए। पुराने क्वेश्चन को आप, जो पुराने क्वेश्चन आपने लिखे हैं उसके आंसर्स को पढ़िए और आप वापस से लिख करके अपने आंसर को देखिए। आप इवेल्युएट करिए अपने आप को कि कौन सा ज्यादा बेटर है और अगर बेटर है तो कहां पर बेटर हो रहा है। आप न्यूज़पेपर के भी जो आर्टिकल्स हैं थॉरली तो नहीं, लेकिन हाँ आप सेलेक्टिवली जरूर रीड करिए, उसको भी देखिए कि हम और क्या कर सकते हैं। एक और चीज आपके पास में हो सकता है कि आपके स्टेट एग्जामिनेशन भी हों, जैसे यूपीपीसीएस का एग्जामिनेशन आने वाला है, या फिर अगर आप दूसरे किसी एग्जाम को भी पैरेलली देख रहे हैं तो आपके पास में ये भी टारगेट्स हैं कि आप उनको भी इक्वली फोकस करिए। तो UPSC भी एक सर्विस देगा और आपको बाकी की जो चीजें वो भी एक सर्विस देंगी। लास्ट में अल्टीमेटली केवल और केवल जो आपको काम आएगा वो रहेगा कि how satisfied with your work, how satisfied you are in your job. Doesn't matter कि you are UP in your UPSC service और in some other service. Ultimately सभी लोग सेलेक्ट नहीं होते हैं, लेकिन सब लोग कहीं ना कहीं सेलेक्ट जरूर भी होते हैं। तो आपको इस बातों पर ध्यान रखना होगा। तो या तो वापस से, या तो निगेटिविटी के साथ में वापस से जाकर के घर पे सो जाइए, या अगेन एक नई एनर्जी के साथ में वापस से उन्हीं सब चीजों को नए तरीके से शुरू करिए। तरीका बदल करके भी देखते हैं तो शायद हो सकता है कि इस बार सक्सेस लगे, यहां नहीं तो कहीं और ही सही।